Hello dear students, welcome back और YouTube channel study circle 24। Dear students, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मॉडल पेपर का class 12th mathematics subject का, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आपको मॉडल पेपर से संबंधित, आपके बोर्ड से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और मॉडल पेपर हैं, उसकी जब वीडियो हम अपडेट करें तो लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जितने भी इस वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये एग्जाम में 100% पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये जो आज पहला सेट है, ठीक है, हम तीन सेट लगभग और हम आप लोगों को बताएंगे और पूरी विथ एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है, पूरा एक्सप्लेन करते हुए हम बताने जा रहे हैं वीडियो को। हो सकता है वीडियो कुछ लंबी हो जाए, लेकिन ये आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। हम सारे सब्जेक्ट का मॉडल पेपर हम आप लोगों के लिए लेकर आएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए सेक्शन ए का, ठीक है, खंड अ का जो आपका पहला प्रश्न है वो क्या है। इसमें अगर देखें तो आपको cos 2x की वैल्यू फाइंड करनी है, इंटीग्रेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो इंटीग्रेशन जब भी हम सॉल्व करेंगे तो जब ये cos 2x है तो इसको सब्स्टिट्यूट करेंगे, मीन्स it means इसको सपोज करते हैं कि 2x की वैल्यू t करना है अपने को। इसके बाद दोनों साइड का डिफ्रेंशिएट करना है अपने को, ठीक है, किसके रेस्पेक्ट पे, x के रेस्पेक्ट पे। कैसे होगा वो आप देख लो इधर कि 2 और d by d x, d by d x x का हम करेंगे और यहाँ d t equal to equal के बाद d t upon d x हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद इसकी वैल्यू आपके पास कितना होगा, 2 होगा, और ये डी एक्स का जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो two d x equal to d t, ठीक है, ये आएगा जो कि यहाँ पास आपको मिल जाएगा, राइट। तो यहाँ से डी एक्स की वैल्यू आप फाइंड करेंगे तो डी टी अपॉन टू आ गया, और इसके बाद और इसके बाद आपका ये आंसर आ जाएगा कि I equal to इसकी वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, cos two x, two x के प्लेस पे आप टी रखेंगे, ठीक है, और ये डी एक्स के प्लेस पे आप क्या रखेंगे, डी टी अपॉन टू रखना है आपको यहाँ से, राइट। फिर इसके बाद आता है आपके पास जब cos t का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या मिलेगा अपने को, sin t मिलेगा, तो one by two sine t आ गया, और ये c जो है एक कांस्टेंट होता है, ठीक है, जिसको हम इसके इंटीग्रेशन कांस्टेंट बोलते हैं, तो इसको आपको लिखना है, राइट, ओके। तो इसका फाइनल आंसर फिर t की वैल्यू पुट कर दीजिए तो one by two sine two x आ जाएगा, राइट। अब नेक्स्ट आगे का क्वेश्चन देखते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन देखिए, ये मैट्रिक्स से रिलेटेड है आपके पास। ए की वैल्यू गिवन है आपके पास वन माइनस थ्री और ज़ीरो फोर, ठीक है, और ए का ट्रांसपोज मैट्रिक्स आपको फाइंड करना है, मतलब ए डैश फाइंड करना है। इसको क्या करना है, सिर्फ रो को कॉलम में चेंज कर देना है, ठीक है। तो वन थ्री फर्स्ट कॉलम हो गया और जो सेकेंड रो था जीरो फोर उसको सेकेंड कॉलम चेंज कर देना है, ठीक है, बस इतना ही करना है। ये जो आपका फर्स्ट सेक्शन है ये वन मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, वन मार्क के क्वेश्चंस होंगे आपके पास, जिसके में फोर क्वेश्चंस होंगे। फिर इसके बाद हम दो और चार और छः नंबर वाले देखेंगे, ठीक है। छः नंबर वाले हम बहुत ही अच्छे से डिटेल के साथ बताएंगे क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आप लोगों के लिए मैथ्स एग्जाम के लिए, ठीक है। क्योंकि सोचिए छः नंबर के जो छः प्रश्न आ रहे हैं टोटल थर्टी सिक्स, इसका वेटेज बहुत बड़ा है, ठीक है। तो आप लोग बहुत ज़्यादा फोकस करिएगा उन सभी चैप्टर को जहाँ से छः नंबर वाले आ रहे हैं, ठीक है। अगर आपको नहीं मालूम है कहाँ कहाँ से किस चैप्टर से छः नंबर के पूछे जाते हैं, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे, हम आपको अगली वीडियो में हम आपको सारे के सारे सिक्स मार्क्स वाले क्वेश्चन हम आपको बता देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गिवन है आपके पास one plus d y by d x under root equal to x, right. अब इसको क्या करना है आपको, इसका कोटि और घात बताना है, मतलब ऑर्डर बताना है इसका, ठीक है। तो इजीली अपने को क्या करना है इसमें कि दोनों साइड का स्क्वायर निकाल दीजिए आप, ठीक है। तो आपके पास मिलेगा one plus d y by d x equal to x square, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसका जो डिफ्रेंशिएट होगा उसका जो आपके पास कोटि मिल जाएगा वन और इसका घात भी एक ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ देखिए, ए और बी की वैल्यू गिवन है, मतलब वेक्टर ए और वेक्टर बी की वैल्यू गिवन है और आपको ये बताना है दोनों पैरेलल हैं या नहीं है, ठीक है, राइट। तो बी के लिए आप यहाँ से देख सकते हैं, इसमें से टू कॉमन निकालेंगे आप, ठीक है। तो क्या बचेगा आपके पास, two i minus four j और प्लस थ्री के, यानी माइनस टू हमने कॉमन निकाल लिया। इक्वेशंस अब एक से देखेंगे तो b equal to vector b equal to minus two a, ये आपके पास इक्वल हो गया। तो अगर आपके पास ये फॉर्मूला है कि b equal to lambda into two a, lambda into a, अगर ये आपके पास कंडीशंस मिलते हैं तो ये ए और बी पैरेलल होंगे, ठीक है, राइट। अब इसके बाद चलिए इसके आगे के पहले क्वेश्चंस क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके बाद उसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इधर।
तो देख सकते हैं आप, ये आपके पास यही पेपर है जिसका हम आपको सोल्यूशन बता रहे हैं, ठीक है, राइट। तो ये क्वेश्चन नंबर 4 तक हमने आपको अभी बता दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद सेक्शन बी का हम स्टार्ट कर रहे हैं और इससे पहले हम आपको मेनली, अ, 6 नंबर वाले के क्वेश्चन को भी फोकस, फोकस करा दें आपको, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ये 2 नंबर के हैं। सबसे अधिकांश जो आपको, अ, फोकस करना है वो 6 मार्क्स वाले क्वेश्चन और 4 मार्क्स का जो क्वेश्चन है ये वाले को आपको ज़्यादा रेडी करना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सारे क्वेश्चंस। यहाँ से आप देख पा रहे हैं ये 2 नंबर वाले क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 तक ये आपका 2 नंबर के प्रश्न होंगे, ठीक है, जो कि ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12 यानी प्रायिकता का क्वेश्चन है। अब इसके बाद देख लीजिए, अ, 13 से लेकर पूरा 22, क्वेश्चन नंबर 22 तक आपका 4 नंबर के प्रश्न होंगे, ठीक है। तो 4 नंबर वाले प्रश्नों को सभी को देख लीजिए, सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं ये, ठीक है, जिसका हम अभी आपको सॉल्यूशन भी हम बताएंगे आगे के वीडियो में। और इन सभी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से तैयारी करना है, ठीक है। अब देखते हैं सेक्शन डी यानी खंड द, इसमें क्वेश्चन नंबर 24 से लेकर क्वेश्चन नंबर 29 तक होगा, जिसमें कि 6 नंबर के प्रश्न होंगे, ठीक है। यहाँ आपका 6 नंबर वाले प्रश्न मिल रहे हैं 24 से लेकर 29 तक, ठीक है। इन सभी क्वेश्चंस को आप बहुत अच्छे से लगाइएगा, जिससे कि आपका 100 आउट ऑफ 100 आ सके नंबर, ठीक है। 100 आउट ऑफ 100 ये पॉसिबल है, मैथ्स में सब्जेक्ट, मैथ्स सब्जेक्ट में पॉसिबल है, 100 आउट ऑफ 100 भी आ सकता है, बशर्ते आप बहुत अच्छे से तैयारी करें तो, ठीक है। जी जान लगा दीजिए, 2023 का एग्ज़ाम में आपको किसी भी तरह आपको मैथ्स में अप्रॉक्स 95 प्लस मार्क्स लाना है, ठीक है। आप पूरी तैयारी कीजिए, हम आपके साथ हैं, ठीक है। चलिए अब आगे का सॉल्यूशन देखेंगे। अब देख सकते हैं आप अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 का सॉल्यूशन हम देख लेते हैं। यहाँ पर माना sine inverse one by minus one by two equal to theta suppose करते हैं। इसके बाद साइन थीटा इक्वल टू ये इधर रिप्लेस होगा, तो sine theta equal to minus one by two इसकी वैल्यू होगी जो कि नेगेटिव में है। अब अपने को ये मालूम होना चाहिए कि जो साइन थीटा की वैल्यू नेगेटिव में है तो ये कौन से कोऑर्डिनेट में है, ठीक है। तो we know that ये थर्ड और फोर्थ कोऑर्डिनेट में है, ये तीसरे और चौथे कोऑर्डिनेट में है, तो इसका मतलब तीसरे कोऑर्डिनेट में 180 प्लस थीटा यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम अप्लाई करते हैं पाई प्लस पाई बाई सिक्स, क्योंकि ये किसकी वैल्यू है, यानी वन बाई टू, ठीक है, अ, थर्टी की वैल्यू है, और इसमें हम माइनस यूज़ करेंगे कब, जब ये थर्ड कोऑर्डिनेट में होता है, ठीक है। टेन और कॉट को छोड़कर बाकी च-, जो चार रेशियो है वो नेगेटिव में होते हैं।
तो हमने अप्लाई कर दिया। अब इसके बाद इसको सॉल्व कर लेते हैं। सिक्स वन जा six plus one seven pi by six आ जाएगा। इसका मतलब ये कि थीटा की value seven pi by six आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट इसी के आगे का देखिए फोर्थ कोऑर्डिनेट के लिए हम अप्लाई कर लेते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पास फोर्थ कोऑर्डिनेट के भी जब अप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, sine theta equal to sine two pi minus pi by six, क्योंकि साइन की वैल्यू फिर थ्री हंड्रेड सिक्सटी माइनस थीटा में ही आपको क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा, ठीक है। तो जब इसको भी सॉल्व करेंगे सिक्स टू से ट्वेल्व, ट्वेल्व में वन को माइनस कीजिएगा तो इलेवन पाई बाई सिक्स आ जाएगा, थीटा की वैल्यू मिल गई आपको, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये आपका डिटर्मिनेंट्स का क्वेश्चन है, सारणी का क्वेश्चन है, ठीक है। डेल की वैल्यू गिवन है आपको, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसमें सखंड बोला है, क्वेश्चन में दिया रहेगा कि थ्री का माइनॉरिटी फाइंड करना है, मतलब तीन का सहखंड निकालना है, पाँच का सहखंड निकालना है और माइनस वन का सहखंड निकालना है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है माइनस तीन, तो माइनस यहाँ पास ओनली फॉर थ्री, थ्री का सहखंड निकालना है। तो ये आप देख सकते हैं फर्स्ट कॉलम का सेकंड एलिमेंट है, ठीक है। तो यहाँ जब अप्लाई करेंगे तो टू वन आएगा, राइट, यानी सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम। तो ए टू वन इसका मतलब हुआ सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, ये क्लोज होगा। फिर इसके बाद जो आपके पास आएगा नेक्स्ट, जो अदर वैल्यूज बचेंगी, ठीक है, उसको आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो कौन कौन सी वैल्यू बच रही हैं वो आप देख सकते हैं, जीरो फोर और वन टू। तो जीरो फोर वन टू का हम यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। जीरो में टू को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आएगा, माइनस फोर आएगा फिर यहाँ पास, राइट। तो इसकी वैल्यू ये टू वन ऑलरेडी आपके पास क्या है, minus one to the power I plus J, तो इसका मतलब ये हुआ ये ऑड नंबर मिलेगा आपको, तो नेगेटिव वैल्यू मिलेगी, ठीक है। और नेगेटिव वैल्यू आपको यहाँ भी मिल रहा माइनस फोर, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। इसी टाइप से आपको फाइव का निकालना है, ठीक है, पाँच का सेकंड, तो second row second column close करेंगे आप, इट मीन्स सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम ये क्लोज, अदरवाइज जो डिजिट बच रहे हैं आपके पास एलिमेंट वन फोर ज़ीरो टू, ठीक है, इसका आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, टू मिलेगा, राइट। बाकी का जो मैंने बता दिया एक डिटेल करके एज यूजुअल सेम है। फिर माइनस वन का सखंडज आपको निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए फिर क्या करना है आपको, यहाँ से देख सकते हैं आप कि इसका लिखने के बाद फिर ए सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम क्लोज करेंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो वन बचेगा, तो वन आएगा इसके आंसर, ओके।
तो बस इतना ही आपको फाइंड करना है, ये टू थ्री ही हो गए यहाँ बस। नेक्स्ट अब आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चंस, y की वैल्यू गिवन है आपके पास, ठीक है, y की वैल्यू गिवन है log into log into log x, ठीक है। तो अब इसको dy by D x आपको फाइंड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करते हैं, log into log x को, ठीक है, इसको t सपोज करना है, राइट, और t के रेस्पेक्ट पे भी करेंगे हम यहाँ पास, तो t के रेस्पेक्ट पे करेंगे, log t का डिफ्रेंशिएट कितना होगा, वन बाई टी होगा, और t की वैल्यू अगेन हमको पुट करना है। फिर से हम log x की वैल्यू u सपोज करेंगे, तो u के रेस्पेक्ट पे अपने को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है, d by d u log u और d u by d x, ठीक। तो log u का डिफ्रेंशिएट वन बाई you होगा और u की वैल्यू पुट करेंगे log x जिसकी, अ, डिफ्रेंशिएट होगी वन बाई एक्स, ठीक है। वन बाई एक्स जब डिफ्रेंशिएट होगा तो आप नीचे देख सकते हैं लिखा हुआ है कि वन बाई एक्स और one by u one by t, t और यू की वैल्यू हम पुट करेंगे फिर, ओके। तो u की वैल्यू log x है और t की value log into log x, right. तो ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है, कर्व दिया हुआ है y equal to x cube minus x, okay, इसका डिफ्रेंशिएट, अ, मीन्स प्रवणता आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अब क्वेश्चंस में दिया हुआ है कि x इक्वल टू टू पर प्रवणता अपने को निकालना है, ठीक है। तो m equal to d y by d x जब फाइंड करेंगे तो x की वैल्यू क्या है, टू, तो x के प्लेस पे यहाँ पास एक्स स्क्वायर दिया हुआ है तो x के प्लेस पे टू अपने को अप्लाई करना है। तो कितना मिलेगा, three into two square minus one, तो टू का स्क्वायर क्या होगा, फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व में वन को माइनस करने पर m की वैल्यू यानी ग्रेडियंट क्या मिल रहा है आपको, इलेवन मिल रहा है, ठीक है। तो स्पर्श रेखा की जो ग्रेडियंट होगी, प्रवणता होगी, वो क्या मिल गई, इलेवन, और जो अभिलंब की प्रवणता होगी ग्रेडियंट, जो परपेंडिकुलर की जो ग्रेडियंट होगा वो क्या होगा, माइनस वन अपॉन एम। ये फॉर्मूले के अकॉर्डिंग है, तो m की वैल्यू आप लिख दीजिए इलेवन, माइनस वन बाई इलेवन इसका आंसर होगा, ओके। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, इंटीग्रेशन करना है इसको। देख सकते हैं आप, अ, i equal to one upon one minus cos x दिया हुआ है, तो वन माइनस कॉस एक्स की वैल्यू हमको फाइंड कर लेना है यहाँ पास, ठीक है।
तो सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे कि इसकी जो फॉर्मूला है one minus cos theta equal to two sine square theta by two, ठीक है, इसको हम अप्लाई करेंगे यहाँ पर। फिर इसके बाद i equal to one by two cosec square x by two d x, तो x बाई टू की वैल्यू हमको यहाँ पुट करना है, यानी t सपोज करना है, ठीक है। तो जब t सपोज करेंगे तो क्या मिलेगा, cosec square t d x, ये इसका इंटीग्रेशन होता है। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम उसका यूज़ करेंगे फॉर्मूला। कॉसेक स्क्वायर टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, कॉट टी होता है। ओके, अब टी की वैल्यू हमने पुट किया था x बाई टू, तो टी के प्लेस पे हमको x बाई टू लिखना है और plus c, where c is a constant, integration constant, right. Next question है, इक्वेशन दिया हुआ है आपके पास और उसको रेखीय लीनियर जो उसका डिफ्रेंशिएट है वो फाइंड करना है, ठीक है। रेखीय अवकल समीकरण आपको निकालना है। तो देख सकते हैं आप, सबसे पहले जो समीकरण है उसको हमको क्या रखना है, d y by d x plus p y equal to q के फॉर्म में हम लिख देंगे। पी की वैल्यू हम कभी कंपेयर करेंगे, कोफिशिएंट इसकी वैल्यू वन, क्यू की value e to the power x मिल जाएगा अपने को यहाँ से, ये वाले इक्वेशन से। अब इंटीग्रेशन फैक्टर निकालना है, तो integration factor equal to formula ये e to the power integration p into d x. अब पी की वैल्यू क्या है, वन डी एक्स, तो वन का इंटीग्रेशन एक्स होता है, e to the power x मिल गया इंटीग्रेशन फैक्टर। इसका जो सॉल्यूशन फाइंड करेंगे तो इस अवकल समीकरण का हल क्या मिलेगा, y into integration factor equal to integration q into integration factor into integration यानी डी एक्स प्लस सी। अब सारी वैल्यू पुट कर दीजिए, क्यू की वैल्यू पुट कीजिए आप, आपके पास क्यू की वैल्यू यहाँ ई एक्स गिवन है, ठीक है, तो ई एक्स आप लिखेंगे यहाँ से, और इंटीग्रेशन फैक्टर की वैल्यू ई एक्स है, तो क्या मिलेगा, मल्टीप्लाई करने पे e to the power two x. Okay, तो ई टू की e to the power two x का इंटीग्रेशन करेंगे, कितना मिलेगा आपको, e to the power two x upon two, right. तो ये इसका आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, दो रेखाएँ दिए गए हैं, ठीक है, रेखाओं के दिक अनुपात हम निकाल लेंगे। तो दिक अनुपात जो इसका ये दिया हुआ है x minus five upon seven, तो सेवन यहाँ पास क्या है, इसका रेशियो है, है ना, ठीक है, दिक अनुपात है सेवन फाइव माइनस फाइव और वन, ये क्या है, दिक अनुपात। और उसी प्रकार से क्वेश्चन ये जो सेकंड सेकंड इक्वेशन है, रेखाएँ का समीकरण है, तो उससे भी आप वन टू थ्री ये दिक अनुपात मिल गया आपको।
ठीक है। अब इसके बाद दिक अनुपात मिलने के बाद आपको क्या करना है कि इसको सॉल्व करना है, ठीक है, कि परस्पर रेखाएं लंबवत हैं या नहीं। तो लंबवत होने का फॉर्मूला ये है A one into A two plus B one into B two plus C one into C two equal to zero. अगर इसकी वैल्यू ज़ीरो आ गई तो दी गई रेखाओं के समीकरण यानी जो दिक अनुपात वो परस्पर लंबवत होंगे, ठीक है। तो सारी वैल्यू पुट करके आपको मल्टीप्लाई करना है, सेवन इंटू सेवन सेवन आएगा, फाइव में टू का मल्टीप्लाई करने पे टेन आ रहा है और थ्री वन जा थ्री वन जा थ्री, तो seven plus three ten, ten minus ten zero आएगा, ठीक है। तो इट मीन्स ये जो रेखाएं हैं वो क्या है, परस्पर लंबवत हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न क्वेश्चंस देखिए प्रोबेबिलिटी से। प्रोबेबिलिटी पी ए की वैल्यू गिवन है आपके पास, ठीक है, सिक्स अपॉन इलेवन, बी की वैल्यू गिवन है P B five by eleven and A union B की वैल्यू गिवन है सेवन बाई इलेवन, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है P A union B equal to probability A probability B और minus P A intersection B. अब सारी वैल्यू को पुट कर दीजिए, ठीक है। तो कितना दिया हुआ है, A union B seven by eleven है, six by eleven P A है और पी बी की वैल्यू फाइव बाई इलेवन, आपको ये फाइंड करना है, ठीक है। तो इसको इधर ट्रांसपोज कर दीजिए, ये पॉजिटिव में कन्वर्ट हो गया, six by eleven, five by eleven और माइनस सेवन बाई इलेवन, इनको सॉल्व कीजिए। तो फाइव सिक्स कितना होगा, इलेवन, इलेवन में सेवन को माइनस कर दीजिए, फोर आ गया, ठीक है। तो आपको मिल गया P A intersection B, right. अब फॉर्मूला अप्लाई करना है पी ए अपॉन बी के लिए। इसका फॉर्मूला होता है P A intersection B upon P B, जिसकी वैल्यू आप पुट करेंगे यहाँ पास, तो इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पास four by eleven, five by eleven, eleven से इलेवन कैंसिल हो गया, फोर बाई फाइव इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर मिल गया आपको। अब नेक्स्ट सेक्शन सी है जो कि फोर मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है यहाँ से। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आपको यहाँ से सॉल्व करना है कि थर्टीन की del equal A square plus one A B into A C, A B B square plus one और बी सी ए सी और B C C square plus one, ये गिवन है आपके पास। तो सबसे पहले क्या करना है, इन तीनों रो से आपको ए बी सी कॉमन लेना है, ठीक है। तो ए स्क्वायर प्लस वन से जब ए हम कॉमन निकालेंगे तो ए स्क्वायर के प्लेस पे ए बचेगा और प्लस वन के प्लेस पर आपको वन बाई ए बचेगा, क्योंकि जब हम क्या कर रहे हैं कॉमन ले रहे हैं तो कॉमन लेंगे वन के प्लेस पर तभी कॉमन होगा जब हम क्या करें, यहाँ पास मल्टीप्लाई और अपॉन डिवाइड कर दें, तब हम यहाँ से हम कॉमन ले सकते हैं। तो जब न्यूमरेटर से कॉमन निकल जाएगा ए, तो आपके पास अपॉन में क्या बचेगा, ए। तो इस टाइप से आपके पास one plus one by A बच गया, ठीक है। That same type R two से भी जब करेंगे तो b plus one by B बचेगा, और आर थ्री से जब हम सी को कॉमन करेंगे तो इसके प्लेस पे c plus one by C बचेगा, ठीक है। अब इसके बाद भी क्या करना है आपको, तीनों जो आपके पास कॉलम है इनसे आपको क्या करना है, ए बी सी का गुणा करना है और उतने का ही भाग कर देना है, ठीक है। तो जब ए बी सी का हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो जब हमारे पास इस टाइप से था फर्स्ट रो में फर्स्ट एलिमेंट वन अपॉन ए, तो जब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पास ए का मल्टीप्लाई है ना, ठीक है, किसमें, सबसे पहले सी वन, तो सी वन तो आपके पास ये आएगा है ना, अपर टू लोअर, मतलब ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर। तो जब यहाँ पास हम क्या कर रहे हैं, ए का मल्टीप्लाई करेंगे और ए का डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट एलिमेंट के लिए मैं बता रहा हूँ, तो क्या करोगे आप, जब ए का मल्टीप्लाई करेंगे हम यहाँ पास, ठीक है, तो क्या मिलेगा, ए स्क्वायर मिल जाएगा, ठीक है, वन बाई ए बाहर ही रखना है आपको। फिर इसके बाद ए का मल्टीप्लाई इससे करेंगे आप, ए अपॉन ए आएगा, ठीक है, तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो क्या मिलेगा, वन बचेगा। तो ये आपके पास ये लिखा हुआ है ए स्क्वायर प्लस वन, ठीक है। और ये जो वन बाई ए है, ये वन बाई ए कहाँ मिल गया, ये आ जाएगा बाहर यहाँ पास वन बाई ए, ठीक है। सी वन से वन बाई ए आएगा, बी यानी सी टू से वन बाई बी आएगा और सी थ्री से वन बाई सी, ठीक है। तो इस टाइप से ए बी सी और ए बी सी ये कैंसिल हो जाएंगे, राइट। अब इसके बाद क्या करना है आपको, अब इसके बाद तीनों ये जो आपके पास C one C two C three है, इन तीनों को प्लस कर देना है। तो A square plus B square plus C square plus one मिलेगा, जो कि इस सी वन में हम इसको कॉमन कर सकते हैं, ठीक है। तीनों रो से हम इसको कॉमन करेंगे तो क्या मिलेगा अपने को कि A square plus B square plus C square plus one, ये आपका बाहर कॉमन मिल गया और इसके प्लेस पे वन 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 बच गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, R one minus R three, यानी वन को ये आर वन को आर थ्री से हमको क्या करना है, माइनस करना है। तो वन माइनस वन जीरो आ जाएगा, B square minus B square ये भी जीरो मिल गया, सी स्क्वायर और minus c square minus one, तो क्या मिलेगा, c square c square zero हो गया और ये माइनस वन यानी ये वन मिल गया। अब इसके रिस्पेक्ट पे क्या करना है अपने को, एक्सपेंड करना है, ठीक है, it means विस्तार कर देना है, ठीक है। किसके सापेक्ष, आर वन के सापेक्ष विस्तार करेंगे। तो जब आर वन के सापेक्ष हम विस्तार कर रहे हैं तो ये दोनों वैल्यू तो ऑलरेडी जीरो मिलेगी। अब ये थर्ड वाली वैल्यू माइनस वन, ये यानी फर्स्ट रो और थर्ड कॉलम क्लोज, तो क्या एलिमेंट बचेगा, one b square plus one, one b square, ठीक है। इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, राइट, तो बी स्क्वायर आएगा, फिर minus b square minus one, तो प्लस बी स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर ये कैंसिल हो गया और आपके पास क्या बचा, माइनस वन, ठीक है। यहाँ ऑलरेडी आपके पास माइनस वन था तो माइनस इंटू माइनस प्लस मिल गया, तो ये मिल गया आपको a square plus b square plus c square plus one, ठीक है। उसको साइक्लिक ऑर्डर में लिख दीजिए बस, जैसा आपको प्रूफ करना था, one plus a square plus b square plus c square, ये आपको मिल गया आंसर, ठीक है, राइट। इसकी वैल्यू फाइंड करनी थी, मिल गया आपको। तो इसी प्रकार से आपको नेक्स्ट क्वेश्चंस मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जो कि आपको इसमें कंटिन्यूटी का ये क्वेश्चंस है, यानी आपको सांतत्यता की जांच करना है, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी इसलिए मैं सारे क्वेश्चंस को एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद जो भी आपको क्वेश्चंस में डाउट होगा तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, और यदि आप चाहते हैं कि लॉन्ग वीडियो बनाएं हम और पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ, तो वो भी आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हम एक वीडियो पूरी सोल्यूशन के साथ तकरीबन एक घंटे का वीडियो हम बना देंगे, ठीक है, राइट। तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको किस प्रकार की वीडियो चाहिए, ठीक है, लॉन्ग वीडियो चाहिए या फिर आपको आ, हर एक क्वेश्चंस आपको सेपरेट करके बताएं। It means कहने का मतलब ये कि छः नंबर वाले वीडियो अलग से बना दिया जाए या फिर चार नंबर वाले के लिए अलग से बना दिया जाए, ठीक है, या फिर एक ही वीडियो में आपको सारे क्वेश्चंस को कवर करना है, ठीक है। वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आप देख लीजिए यहाँ के क्वेश्चंस, मैं छः नंबर वाले क्वेश्चंस को कुछ एक्सप्लेन करके आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। ये चार नंबर के सारे प्रश्न मिल रहे मिलेंगे आपको। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लीजिए, आपको आपके पास यहाँ पास होगा, ओके। नेक्स्ट इसमें उच्चिष्ट और निम्निष्ट फाइंड करना है। अब इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ठीक है, उसी का और वाला क्वेश्चन जो वक्र के, के लिए दिया हुआ है कि x के सापेक्ष अवकलन करना है, तो ईजिली आप इसका इस वक्र का अवकलन कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद इंटीग्रेशन का क्वेश्चन दिया हुआ है, lower limit to upper limit इसकी वैल्यू भी गिवन है और वहाँ से इसकी वैल्यू फाइंड करनी है आपको, ठीक है। काफ़ी आसान क्वेश्चन है।
ओके, फिर इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। ये तो वैल्यू मिल जाएगी आपको minus pi by two log two, ये इसका आंसर मिल जाएगा आपको। फिर नेक्स्ट अवकल समीकरण दिया हुआ है, ठीक है, इसमें आपको वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, बल P और Q की वैल्यू दी हुई है और परिणामी बल दोनों को प्लस करके आपको परिणामी बल निकालना है। विस्थापन D की वैल्यू गिवन रहेगा आपके पास, ठीक है, तो वहाँ से आप फिर क्या करेंगे, फाइंड कर लीजिएगा D और फिर वर्क का फॉर्मूला अप्लाई करना है, बल गुणे विस्थापन मतलब फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो इसका 38 यूनिट आएगा आंसर, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, ये वेक्टर का क्वेश्चन है, यानी सदिश से है क्वेश्चन, तो इसे आपको बनाना है, प्रूफ करना है आपको। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये फंक्शंस का क्वेश्चंस, ठीक है, फलन दिया हुआ है एक्स क्यूब और f such that n tends to n, ये एकाकी है, ठीक है, तो ये फॉर्मूला आप अप्लाई कीजिएगा, ठीक है, तो दोनों इक्वल करके आप दिखा दीजिएगा तो फलन क्या होगा, एकाकी होगा, राइट। फिर इसके बाद आच्छादक का आपको ये आपको डायग्राम ग्राफ को शो करके बता देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी का और में जो दिया हुआ है उसके लिए आप देख सकते हैं स्वतुल्यता, सममित और संक्रामकता आपको फाइंड करना है, जो कि ये चार नंबर का ही प्रश्न है और यहाँ से एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट आने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, प्रूव करना है, ठीक है, राइट हैंड साइड लेकर आप लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पास इसलिए ला सकते हैं, देख सकते हैं आप। तो ये sine inverse x upon two ये आपको प्रूफ करना था। फिर उसी का और नंबर में आप देखेंगे चार नंबर का ही क्वेश्चन मिलेगा, जो कि ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक से रिलेट करता है क्वेश्चन। ओके, तो इस प्रकार से आपको फॉर्मूला यूज़ करके लिखना है, ठीक है। अब ये चार नंबर का सबसे लास्ट प्रश्न होगा जो कि प्रायिकता से है, ये प्रश्न पूछा गया है, तेईस तेईस नंबर का लास्ट प्रश्न होगा, ठीक है। ये बाईस और तेईस दोनों ये आपके प्रायिकता से ही रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, प्रायिकता चैप्टर के, ठीक है। फॉर्मे आप यूज़ कीजिए, फॉर्मे के अकॉर्डिंग आप करेंगे तो ये बहुत इजी चैप्टर लगेगा आपको, ठीक है। अब देखिए सिक्स मार्क्स वाले आपको यूज़ करना है, तो ये आपका एलिमेंट्री रो से आपको करना है, यानी प्रारंभिक रूपांतरण जो विधि है उससे आपको ए इनवर्स का मान निकालना है। इसमें टू इंटू टू ऑर्डर का दिया है, लेकिन आपके एग्जाम में चांसेस ज़्यादा बनते हैं थ्री इंटू थ्री ऑर्डर के आने का, यानी आपका थ्री रो और थ्री कॉलम रहेंगे, ठीक है। लेकिन एलिमेंट्री रो आपको ज़रूर करना है क्योंकि एक क्वेश्चन से ही आएगा, ठीक है, तो इसलिए आपको उसको बहुत अच्छे से उसको कंप्लीट कीजिएगा आप।
ओके, ये क्वेश्चन नंबर 25 का देख लीजिएगा। अब इसके बाद आप देख सकते हैं, चलिए मैं एक क्वेश्चन आपको यहाँ से पूरा एक्सप्लेन भी कर दे रहा हूँ, ठीक है, कि किस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। आप देख सकते हैं ये छः नंबर का ही क्वेश्चन है आपके पास। तो आई की वैल्यू दिया हुआ है सेक क्यूब एक्स, ठीक है, तो इसको क्या करना है, फर्स्ट और सेकंड फंक्शन में आपको अप्लाई कर लेना है। फिर ये फॉर्मूला लगेगा आपके पास कि first constant, first function is a constant, integration of second function, फिर minus differentiate of first, first function, integration of second function, फिर होल इंटीग्रेशन यूज़ करना है फिर आपको। फिर इसके बाद इसको सॉल्व करके जितना भी आता है उसको अप्लाई करना है, ठीक है। तो इस टाइप से इसको आगे सॉल्व करेंगे आप। नेक्स्ट देखिए कर्व दिया हुआ है, ये इस टाइप के क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। कर्व तो देख सकते हैं, कर्व दिया हुआ है x square equal to four y, next दिया हुआ है x equal four y minus two, दो इक्वेशंस हैं, राइट। तो ये क्या है, अपवर्ड परबोला है ये इक्वेशन वन का, और इक्वेशन टू से अगर देखेंगे तो आपको एक y equal to m x plus c के रूप में एक स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन मिल जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट वाले जो सेकंड इक्वेशन है आपका x equal four y minus two, यहाँ से हम y की वैल्यू अगर फाइंड करते हैं तो क्या मिलता है, x plus two upon four, और इसका वर्टेक्स पॉइंट क्या हो जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ीरो, फिर इसके बाद इसका ग्राफ हम प्लॉट इस प्रकार से करेंगे, ये एक्स अक्ष बनेगा आपका, वाई अक्ष, तो पहले ही आपने इक्वेशन में देख लिया था वो पैराबोला बनना है, ठीक है। तो हम ये वाई स्क्वायर बनाएंगे और ये वाला जो एक है ये सरल रेखा यानी स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है, ओके। अब यहाँ से आप देख रहे हैं जो भी शेडेड एरिया आपको दिख रहा है ये इससे घिरे क्षेत्रफल को हमको फाइंड करना है ना, एक्स इक्वल माइनस वन से एक्स इक्वल टू तक, राइट। अब इसके बाद इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब इसकी जो वैल्यू थी, जो हमने इक्वेशन थ्री से y का वैल्यू हमको वन में पुट करना है, तो x square equal four y था, y की वैल्यू जो मिला था अपने को x plus two upon four, ये हमने पुट कर दिया। फिर इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा आपके पास x square x plus two, ठीक है। इसको ट्रांसपोज करने पर आपके पास क्या मिल रहा है, माइनस एक्स माइनस टू। अब इसका फैक्टराइजेशन करना है आपको, राइट, ओके। तो मिड टर्म को टू पार्ट में डिवाइड करेंगे यानी स्प्लिटिंग मेथड से, है ना। तो आपको क्या मिल रहा है, x into x minus two plus x minus two equal zero. तो यहाँ से एक्स माइनस टू कॉमन है, कॉमन ले लिया आपने, क्या बचा आपके पास एक्स प्लस वन, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू मिल गई आपको माइनस वन और टू। अब यहाँ से अभिष्ट जो क्षेत्रफल है उसको फाइंड करना है, तो उसके लिए फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए।
ठीक है, वन से two, lower limit to minus one, upper limit to plus two, y two minus y one d x, right, minus one से टू, तो वाई टू की वैल्यू आप पुट कर दीजिए x plus two upon four और वाई वन की value x square upon four. Equation two one और टू से वाई की वैल्यू हमने पुट कर दिया। वन बाई फोर को आप कॉमन ले लीजिए और x plus two minus x square, ठीक है। अब इसको क्या करना है, आपको इंटीग्रेशन करना है, किसके रेस्पेक्ट पे, x के रेस्पेक्ट पे। तो x की integration x square upon two आएगा, टू का x आ जाएगा और एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब अपॉन थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो अब x के प्लेस पे आपको क्या करना है, टू करना है और नेक्स्ट फिर उसके बाद माइनस फॉर्मूला यूज़ करके x के प्लेस पे वन करना है, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यू को आपको यहाँ से अप्लाई करना है। तो देख सकते हैं, तो सबसे पहले एक बार आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। x के प्लेस पर आपको फोर यूज़ करना है यहाँ से, ठीक है, टू। तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर जो वैल्यू पुट कर रहे हैं टू पुट करेंगे, ठीक है। x की वैल्यू यहाँ टू पुट करेंगे तो टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा और फिर यहाँ पर टू यूज़ करेंगे तो टू टू जा फोर होगा और x के प्लेस पे टू यूज़ करेंगे तो एट आ जाएगा। फिर इसके बाद क्या करना है, माइनस वन यूज़ करना है, ठीक है, एज यूजुअल सेम। तो इसके बाद इसको सॉल्व भी करना है आपको, टू टू जा फोर, ये टू मिल गया, four two plus four minus eight by three, next minus one by two minus into minus plus two और minus into plus minus one by three. इसको सॉल्व कर दीजिए आप। सॉल्व करने के बाद आपको क्या मिल रहा है, eight minus three minus one by two, इसको भी सॉल्व कर दीजिए, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स वन माइनस सेवन, ठीक है, माइनस सेवन अपॉन टू। इसके बाद यहाँ से आपको सॉल्व करना है तो क्या मिल रहा है आपको, नाइन बाई टू मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या मिल रहा है, one by four into nine by two. अब इसको आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कीजिए आप, तो nine by eight unit square unit इसका आंसर आ गया, ठीक है। इसका आंसर नौ बटे आठ वर्ग इकाई आ गया, राइट। तो इस प्रकार से ये आपका फिर अगला प्रश्न है, दीर्घवृत्त से रिलेट रिलेटेड है, तो इसका आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। और आगे के वीडियो में भी हम इसके अगले तीन सेट जो बचे हुए हैं, है ना, तीन से चार सेट हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, जिससे आप 2023 के एग्ज़ाम में बहुत अच्छे अंक ला सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आपका ये लास्ट क्वेश्चंस, लास्ट के दो क्वेश्चंस और देखते हैं। यहाँ से देखिए इस टाइप के प्रश्न आप ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आते हैं छः नंबर के, ठीक है। अगर आपको ये क्वेश्चंस बनाने में कोई अगर प्रॉब्लम आती है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा, हम इसको आप लोगों को अच्छे से बता देंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। इसे यहाँ से पूरा एक्सप्लेनेशन के साथ आपको यहाँ पर करना होगा। फिर इसी का और नंबर और का क्वेश्चन देखते हैं। सेम एज यूजुअल सेम है, उसका भी शॉर्टेड डिस्टेंस ही फाइंड करना है, ठीक है। तो शॉर्टेड डिस्टेंस मतलब ये आपका ये फॉर्मूला हो गया A two minus A one vector B one cross B two upon mod B one cross B two, ये इसका फॉर्मूला है। इसके बाद shorted distance minus root thirty five आ रहा है, इसका आंसर है। फिर अगला प्रश्न है आपके पास, प्रतिबंध x square x is a greater than equal zero, y is a greater than equal zero के कारण ग्राफ केवल प्रथम चतुर्थांश में ही प्राप्त करना है। ये इसका आपके पास कंडीशंस दिया हुआ है, इट मीन्स कंडीशन फॉर्मूला है, फॉर्मूला नहीं इक्वेशंस दिया हुआ है आपके पास, उसको सॉल्व करना है आपको, ठीक है। तो इसको आपको सॉल्व करेंगे आप, फिर इसका उद्देश्य फलन निकाल लीजिएगा, मतलब पी की वैल्यू आपके पास कितना आ रहा है उसे आप दिखाएंगे, ठीक है। फिर इसके बाद आता है आपके पास इसका ग्राफ को प्लॉट करना है, ग्राफ को प्लॉट करना है, कुछ इस प्रकार से आप प्लॉट करेंगे, ठीक है, ओके। तो ये आपके पास ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ओके। तो ये आपका पूरा होता है ये कंप्लीट। तो ये पहला सेट आपका ये कंप्लीट हो गया। और आज के वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही जल्द हम आप लोगों के लिए दूसरी वीडियो भी लेकर आने वाले हैं, तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आपको ज़रूर बताइएगा कि आपको अगली वीडियो कौन से टॉपिक की और कौन से सब्जेक्ट की चाहिए, ठीक है, मॉडल पेपर, ओके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good luck.